हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए अपनी कुछ personal favourite tips and tricks लेके आई हूँ जो मुझे बहुत पसंद है। देखिए, हम सभी के घर में कुछ ना कुछ ऐसा सामान ज़रूर होता है जो बेकार पड़ा होता है, तो बस उसी को रीयूज़ करने के कुछ टिप्स आपके लिए लेकर आई हूँ। तो चलिए, मैं प्रमिला pramila kitchen Corner में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो पहले टिप है, ये देखिए, इस तरह के मेटल्स के बैंगल्स जो होते हैं हम सभी के घर में होते हैं। और ये मेरे पास है एज बेंडिंग टेप का रोल। हमारे घर में कुछ किचन का काम हुआ था तो उसमें ये बच गया था। मैंने इसको इस तरह से रोल कर लिया है और इसको सेलो टेप के हेल्प से चिपका दिया है। और ये इस तरह से हार्ड होता है, प्लास्टिक का होता है। आप सभी ने ये देखा ही होगा, जब फर्नीचर का काम होता है तो उसमें ये यूज़ होता है। इसमें मैंने सुई से जो गरम, सुई को गरम करके उससे होल कर लिए हैं खूब सारे। और अब मैं सुई धागे की हेल्प से इसमें जो है ये जो मेटल्स के बैंगल्स हैं उसको इसमें एक तरह से नॉट लगा के मैं उसमें टक कर ले रही हूँ, बांध दे रही हूँ। तो ये देखिए सारी बैंगल्स जो हैं इसमें कितने अच्छे से टक हो गई हैं, लटक गई हैं। इन्हें लटकाने के लिए मैंने धागे का इसीलिए यूज़ किया था ताकि ये फ्रीली इसमें आराम से लटक जाएं। और अब मैंने इसमें तीन होल अलग से और किए हैं और उसमें मैंने क्या किया है, ये जो ऊन का धागा होता है इसको जैसे चोटी बांधते हैं ना हम, तो तीन धागे को लेके एक चोटी बना के एक चोटी सी बना ली है, थोड़ा मोटा मतलब उसको बना लिया है। और अब इसके तीन साइड में मैं इस इस डोरी को लगा दूंगी। और अब देखिए ये तीनों साइड से लग चुकी हैं। सबसे ऊपर में टॉप में मैंने इसमें एक नॉट लगा दी है। और ये मेरे पास एक बैंगल से ही बनाया हुआ, मैंने इस तरह से बैंगल्स को कट करके, या तार अगर आपके पास है तो तार को इस शेप में आप मोड़ लीजिए और आपका एक हुक जो है बहुत आराम से रेडी हो जाता है। इस हुक को इसके टॉप में लगा दिया है। और अब जितनी भी बैंगल्स हैं उनमें मैं क्या कर रही हूँ, इस तरह से सेफ्टी पिन मैंने सारी बैंगल्स में लगा दी है। तो अब काफ़ी कुछ आपको देख के ये पता चल ही गया होगा कि मैंने ये क्या बनाया है। तो मैंने ये बनाया है अपने घर के छोटे मोटे कपड़े, जैसे सॉक्स हो गए, हैंकी हो गए, अंडरगारमेंट्स हो गए, इनको हैंग करने के लिए एक छोटा सा हैंगर मैंने ये बना दिया है। यकीन मानिए मुझे भी नहीं पता था कि ये इतना प्यारा बनेगा।
घर में बच्चों को ये बहुत पसंद आया, उन्हें लगा कि मैंने कोई शो पीस का सामान बना दिया है। मैंने इसमें जो बैंगल्स में सेफ्टी पिन लगाई हैं, उसी सेफ्टी पिन में मैं सारे कपड़े जो है टक कर ले रही हूँ। अगर आपको सेफ्टी पिन ना लग रखनी हो तो आप बैंगल्स में जो कपड़े सुखाने वाली क्लिप्स होती हैं उनको भी लगा सकते हैं और इसको बड़े आराम से अंदर भी ला सकते हैं। अंदर कपड़े सुखाने हों, जैसे कभी धूप वगैरह ना हो, और बाहर भी, क्योंकि ये बहुत हल्का है और वजह से हम इसको कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं।
जिसकी
और देखिए कम्प्लीटली जितना भी वेस्ट मटेरियल था, मतलब काम का सामान नहीं था, उससे बना हुआ है। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए। नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टिप है इस तरह से जो ये आजकल हम शॉपिंग करते हैं तो इस टाइप के बॉक्स छोटे बड़े हमारे घर में आते ही रहते हैं और हम क्या करते हैं, इन्हें फेंक देते हैं और अपने सामान को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए महंगे महंगे ऑर्गेनाइज़र मार्केट से ले आते हैं। लेकिन अगर हम इन्हीं बॉक्स को थोड़ी सी अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग शेप में कट करके इनको थोड़ा सा इस तरह से रैप कर दें, किसी भी पेपर से रैप कर दें, चाहे आप न्यूज़पेपर से भी रैप करेंगे तो वो उससे भी अच्छा लगेगा। और ये देखिए मैंने इसे रैप कर दिया है और इसमें ये जो है जितनी भी मेरी ऑयल की बॉटल है ये मैंने रख दी है। आप चाहे मैं इसे टेबल पे रखूँ या इस तरह से ड्रॉर में रखूँ। देखिए ड्रॉर के अंदर भी सामान को इस तरह से इन बॉक्सेस में रख के कितना अच्छा ये लगता है देखने में। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टिप है दुपट्टों को लेकर। देखिए इस तरह के जो दुपट्टे जिनमें साइड में सिर्फ बॉर्डर होता है और बीच में थोड़ा बहुत काम होता है, तो साइड के बॉर्डर वाले दुपट्टे जो होते हैं इस टाइप के, अक्सर हम इनको क्या करते हैं इस टाइप से पहन लेते हैं, जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो आज इनको पहनने का एक बहुत इजी तरीका बताती हूँ। आप क्या कीजिए, दुपट्टे को उल्टा कर लीजिए और उल्टा करके सबसे पहले उसे डबल फोल्ड कर लीजिए। डबल फोल्ड करने के बाद जहाँ पर जॉइंट आ रहा है उससे आधा हाथ, मतलब आपका हाथ से जो कोहनी होती है वहाँ तक का मेज़र लेके उतना छोड़ के, ये देखिए मैं इस तरह से नाप के बता रही हूँ, उतना छोड़ के मैंने ले ली है एक सेफ्टी पिन। पहले दुपट्टे के एक एंड पे इसको लगाना है और फिर आपके घर में जो कुछ भी मोती पड़े होंगे, कोई पुरानी माला के जितने भी सेफ्टी पिन में मोती आते हैं उन्हें पिरो लीजिए और फिर जो भी दुपट्टा है उसका दूसरा एंड उसमें टक कर लीजिए। फिर थोड़ी-थोड़ी दूरी में लगा के इस तरह से पूरे नीचे तक आप इस तरह से सेफ्टी पिन में मोती लगाकर इसको एंड कर दीजिए। अब देखिए मेरा ये पूरा हो चुका है और अब मैंने ये सीधा कर दिया है। और ये देखिए ये जो सेफ्टी पिन है, जब सीधा किया ना तो सेफ्टी पिन बिल्कुल नहीं दिख रही है, क्योंकि बाहर की साइड से अब सिर्फ मोतियाँ ही दिखेंगी। और मैं इसको पहन के आपको बताती हूँ। ये देखिए ये इस तरह से पहन लिया है, जो हमने गैप छोड़ा था एक डेढ़ हाथ का, वहाँ पर मेरा गला आ गया है। और ये इस तरह से देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मेरे हैंड भी पूरे फ्री हैं, बड़े आराम से कुछ भी काम करना हो तो मैं आराम से कर सकती हूँ। बैक साइड से भी देखिए। और अभी मैंने ये सिंपल घर के टी शर्ट पजामे में आपको पहन के दिखाया है। सोचिए जब मैं इस सूट के साथ इसे डालूँगी या साड़ी के साथ डालूँगी तो ये दिखने में कितना अच्छा लगेगा। और सेम चीज़ आप शॉल वगैरह के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बार इस स्टाइल को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टिप है आटे को छानने से लेकर। जब भी हम आटा छानते हैं छलनी से इस तरह से, तो चाहे कितना ही बचा लें फिर भी जो है आटा नीचे गिर जाता है और फ़र्श पे आटा भी वेस्ट होता है और फ़र्श और स्लैब जो है वो भी गंदा हो जाता है। तो इसको लेकर एक बहुत अच्छी टिप बताती हूँ। मैं क्या करती हूँ, हमेशा जब भी आटा छानना होता है तो छलनी को इस तरह से उस पर रख के और जो आटा ये डब्बा है इसको उल्टा कर देती हूँ और बस अब डब्बे को घुमाना है। इस तरह से घुमाते रहेंगे तो आटा जो है बड़े आराम से नीचे पूरा छन के नीचे आ जाता है और बिल्कुल भी इधर उधर कहीं भी कुछ भी मेस्डअप नहीं होता है, कुछ भी नहीं गिरता है। ये देखिए पूरा आटा छन गया और कहीं भी कोई भी स्लैब गंदा नहीं हुआ। तो एक बार इस टिप को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार करेंगे तो एवरी टाइम आप इसी तरह से फिर आटा छानेंगे। नेक्स्ट टिप है धनिए को स्टोर करने से लेकर। यकीन मानिए धनिए को स्टोर करने के लिए आपको कोई टिश्यू पेपर, कोई पेपर टॉवल की किसी की ज़रूरत नहीं है। बस पुरानी टी शर्ट लीजिए और उसके कुछ इस तरह से टुकड़े काट कर अपने पास रख लीजिए। अब कोई भी पुराना बॉक्स लीजिए, सबसे पहले टी शर्ट का एक टुकड़ा उस पर बिछाइए, फिर उसमें अपना धनिया रखिए। धनिया बस ये ध्यान रखिए ज़्यादा गीला ना हो, मतलब आप उसे धोए नहीं, मार्केट से लाएं उसे स्टोर कर दें और फिर उसके ऊपर फिर से एक टी शर्ट का टुकड़ा का कपड़ा रख लीजिए और इस बॉक्स को बंद कर दीजिए। इससे आपका धनिया तीन से चार हफ्ते तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। सेम वे में इसी तरह से टी शर्ट के कपड़े से आप इसके अंदर मिर्ची जो होती है उसको भी स्टोर कर सकते हैं। बस मिर्ची को स्टोर करते समय आपको क्या ध्यान रखना है, जो मिर्ची के डंठल होते हैं ये हमें निकालने हैं, क्योंकि जो मिर्ची के डंठल होते हैं यही सबसे पहले ख़राब होते हैं और यही सबसे पहले गलते हैं एक तरह से, और ये मिर्ची को भी ख़राब कर देते हैं। इनको सबको निकाल के इस तरह से टी शर्ट्स के कपड़े में रैप करके आप बॉक्स के अंदर रख दीजिए। और मिर्ची तो आप यकीन मानिए एक डेढ़ महीने तक कहीं भी नहीं जाती है, फ्रिज के अंदर रखना आपको फ्रिज के अंदर है। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टिप है, जब हम ये जो स्टफ़ पराठे बनाते हैं ना, भरवा पराठे, तो कई बार क्या होती है स्टफिंग ना काफ़ी गीली हो जाती है, तो नॉर्मल वे में पराठे बनाने में वो फट जाते हैं। तो इस तरह से अगर आप एक रोटी बेल लेंगे, उसको बीच में कट कर लीजिए, एक साइड स्टफिंग भर लीजिए, दूसरे साइड उसको उसके ऊपर रख के साइड से हल्का हल्का दबा के उसको बस थोड़ा सा ये दबाना है, चिपका दीजिए। और अब इस वे में आप पराठे बना के अगर सेकेंगे ना तो आपके स्टफ़ पराठे भी बन गए, बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। और यकीन मानिए ये खाने में बहुत हैंडी होते हैं, बच्चों को तो ये खाने में बहुत इजी लगते हैं, मतलब उठाया, रोल किया और खा लिया। और दो पीस उनके या तीन पीस उनके लंच बॉक्स में रख दो तो वो उनके लिए बहुत होता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टिप, कई बार क्या होता है हमारे घर में ना फ्रिज में थोड़ी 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 सारी बहुत सारी सब्ज़ी बच जाती हैं, तो उनका मैं अक्सर क्या करती हूँ, इस तरह से एक पैन में पानी ले लेती हूँ, अदरक लहसुन बारीक काट काट के उसमें डाल के और जो सब्जी घर में पड़ी है सारी मिला के उसमें नमक मिर्च डाल के और थोड़ा सा बस थोड़ा सा एक चम्मच मैगी को क्रश करके डाल देती हूँ। और उसमें क्या करती हूँ, फिर लेती हूँ जो ये नॉर का हॉट एंड सॉर सूप का पैकेट आता है उसका एक चम्मच और एक चम्मच ही जो कॉर्न स्टार्च आता है उसका डाल के थोड़ा सा ठंडा पानी डाल के बाउल में मिक्स करके इसको उसी पैन में डाल देती हूँ। आप चाहे तो इसमें सोया सॉस और विनेगर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इन दोनों चीज़ों को इतना प्रेफर नहीं करती हूँ। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पका के तो मेरा बढ़िया hot and sour soup ready हो जाता है। घर में सबको बहुत पसंद आता है
और ये काफ़ी हेल्थी भी होता है। तो चलिए नेक्स्ट टिप बताते हैं।
कि फ़र्श वगैरह की तो हम डेली झाड़ू पोछा करके सफाई हो ही जाती है, लेकिन जो ऊपर छत होती है, दीवारें होती हैं, ये बहुत नेगलेक्ट हो जाती हैं और इन पर हमारा ध्यान ही नहीं जाता है। तो इनको साफ़ करने का एक बहुत अच्छा तरीका बताती हूँ। मैं क्या करती हूँ, जो भी पुराने सॉक्स होते हैं जो फट गए हैं या उनके इलास्टिक लूज़ हो गए हैं, इस तरह से वाइपर को उनको पहना देती हूँ, मतलब धो के सुखा के साफ़ सुथरा बना के, ऐसे नहीं कि गंदे ही पहना देती हूँ, नहीं, साफ़ सुथरा बना के। और अब वाइपर में पहना के वॉल क्लीन हो जाती हैं, छत क्लीन हो जाती हैं, कुछ जाले वाले आराम से क्लीन हो जाते हैं।
तो वो
वाइपर का डंडा इतना लंबा होता है कि आराम से आपका छत तक जो है हाथ पहुंच जाएगा। तो अब आपको जाले वाले हटाने के लिए कोई अलग से कुछ भी लेने की अलग से ज़रूरत नहीं है। और फ़ैन भी देखिए आराम से साफ़ हो जाते हैं। इस तरह से अगर डेली दो तीन दिन में एक बार भी करेंगे तो ज़्यादा धूल मिट्टी भी नहीं होगी फ़ैन वगैरह में और ये आराम से साफ़ भी हो जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जब ये पूरे ऊपर की सफाई हो जाती है उसके बाद मैं इनको अच्छे से धो के और फिर वाइपर में लगा के नीचे फ़र्श वगैरह भी अच्छे से क्लीन कर देती हूँ। और अगर आपके सॉक्स थोड़ा मोटे वाले हैं फिर तो जो सफाई ऊपर दीवारों की हो या फ़र्श की हो बहुत अच्छे से हो जाती है। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। आजकल जो है ये रोटेटिंग जो ट्रे है ये बहुत ट्रेंड में है, तो सोचा कि चलो इसे घर पे ही बना लेते हैं। तो आपको क्या करना है, कोई भी इस तरह से आपके पास बीड्स वाली माला हो तो उसे ले लीजिए, या कुछ बीड्स पड़े हों, कुछ मोती पड़े हों तो आप उन्हें भी ले सकते हैं। उन्हें दो प्लेट्स के बीच में इस तरह से रख लीजिए और ये आपकी रोटेटिंग जो ट्रे है वो रेडी है। तो ये देखिए इसके बीच में अब आपको किचन के, मैंने इसे किचन में सेट करूँगी, मैं इसे किचन में ये देखिए ऊपर टॉप वाले मैंने शेल्फ़ में इसे रख दिया है, वहाँ पर जनरली हाथ नहीं पहुँचता है। तो ट्रे में जितने भी बॉक्सेस हैं जो किचन में चाहिए होते हैं वो मैंने रख दिए और अब जो भी बॉक्स मुझे चाहिए बड़े इजीली मैं रोटेट करके उसको निकाल सकती हूँ। तो ये आइडिया आप भी यूज़ कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, आज वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी टिप सबसे ज़्यादा पसंद आई। Okay friends, bye bye.